Hey guys, this is Dan. आज हम एक और रिप्लाइंग वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं रिप्लाई करने जा रहा हूँ एक क्वेश्चन जो मुझसे पूछा गया कि इस तरीके के जो होली बुक्स हैं या कोई भी तरीके की बुक्स हैं, डूज़ हैं और डोंट्स हैं, मतलब holy books like Gita, Quran, Guru Granth Sahib या बाइबल या किसी भी तरीके की जो होली बुक है, इसको लिखने का पीछे का तथ्य क्या रहा होगा। वैसे तो इसके पीछे के लिखने की चीज़ें बहुत होती हैं और फॉर एन एग्ज़ाम्पल बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं इसके पीछे लिखने के, बट एक जो major major reason we people are missing, जो हम लोग मिस कर जा रहे हैं, वो रीज़न मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ इस वीडियो में। लाइक like, uh, किसी ने क्वेश्चन किया, मेरे दिमाग में भी हिट किया कि यार हाँ, हम कुछ इसमें से मिस कर रहे हैं। So coming back to the point कि मुझे ऐसा लगता है कि ये जो चीज़ें, ये जो बुक्स या बहुत सारे डूज एंड डोंट्स या ऐसा करना चाहिए नहीं, किसी भी तरीके का बुक्स या कुछ भी हमारे इंसिस्टर्स, हमारे पूर्वज छोड़ के गए हैं, उसका जो मेन क्राइटेरिया है कि वो क्यों छोड़ के गए हैं, क्योंकि जैसे हमें पता है हम इंसान बहुत ही ज़्यादा भुलक्कड़ होते हैं। कुछ टाइम बाद हम centuries by centuries, decades by decades पुरानी चीज़ों को भूलते जाते हैं और नई चीज़ों को अडॉप्ट करते जाते हैं। बट पुराने एंसेस्टर्स या पूर्वजों का लिखने का सेंस इसलिए है कि हम पुरानी चीज़ें जो बढ़िया चीज़ें थी, जो एक्चुअल थी, जो अच्छी थी, जिसे हमें हमेशा याद रखना चाहिए, इसलिए वो उस चीज़ों में लिख के गए हैं। या फिर आप देखोगे पेंटिंग्स पुरानी पुरानी या वॉल पेंटिंग्स या वॉल पे आर्ट बना के गए हैं कि ऐसा पहले हुआ है, ये हमें बताने के लिए कि हमें हमेशा पता रहे कि ऐसी चीज़ घटी है। सो, इसलिए वो ये सब चीज़ें बताई गई और ऐसी चीज़ें हो चुकी हैं, इस चीज़ों का खोज ऑलरेडी हो चुकी है, इसलिए वो सब ये सब चीज़ें लिख के गए हैं कि आने वाली जनरेशन, आने वाली ह्यूमन रेस, आने वाली पीढ़ी इस चीज़ को पढ़े और उस चीज़ को हमेशा याद रखे। इसको लिखने का मेन तथ्य यही है। मेन तथ्यों में से एक तथ्य ये है, एक फैक्ट ये ज़रूर है कि ये चीज़ हमेशा हमें याद रहे, इसलिए वो लोग इतने साल पहले, पाँच हज़ार साल पहले, कितने ही सालों पहले रामायण, महाभारत या कुछ भी लिखी गई कि हमें ये हमेशा याद रहे। अगर शायद वो चीज़ें नहीं लिखी जाती तो हमें नहीं पता होती। सो, ये एक तरह का रिसर्च मान लीजिए या कुछ भी मान लीजिए, इसको लिखा का कंसेप्ट मेन ये भी है कि इंसान को हमेशा याद रहे। लिखा क्यों है, that is a different point. मैं ये कवर कर रहा था कि इसको लिखा क्यों गया है।
इसके बहुत सारे रीज़न है, बट लिखा इसलिए गया है कि सब लोग, आने वाले लोग को इसके बारे में पता हो। But the better fact is वो लिखने वालों ने कभी नहीं सोचा था कि जो गीता या ऋग्वेदा वो लिख के जा रहे हैं वो आने वाले फ्यूचर में पीढ़ियाँ पढ़ेंगी ही नहीं। खैर उसका वो फ़ायदा उठा ही नहीं पाएंगी। This is a bitter fact, but still this is the answer of that question. Hope you like. अगर आपको लगता है कि इसका कुछ और भी आंसर इससे रिलेटेड हैं, आप कमेंट कीजिए। I am waiting for your comments, I am ready for replying.